गर्मिया की सिजन चालो होते ही कुछ ठंडा ठंडा कुल-कुल पिने का हमेशा मन करता है और क्या होता है कि इस गर्मियो में डिहाइडरेशन की प्रोब्लिम भी होती है तो लोग ज्यादा अतर वोटरी फुरूट यानि की जैसे ग्रेप्स बोलो जैसे वोटरमेलन बोलो ऐस खाना ज्यादा पसंद करते तो सबसे इस सिजन का पावर्फुल फुरूट माना जाता है जैसे वोटरमेलन यानि की तर्बुच यानि की कलिंगर जो सबसे ज्यादा यूज होता है क्योंकि उसमें पानी का बहुत सारा पार्ट रहता है तो डिहाइडरेशन का प्रोब्लेम भी सोल हो जाता है तो गाइस दिसी शिल्पा फ्रों कुकिंग विद शिल्पा रायचुरात आज बहुत ही बढ़िया सी एसी रेसिपी चुटकियों में बन जाने वाली एसी रेसिपी आज आप सब के लिए लेकर आए हूँ कुल-कुल ठंडी-ठंडी सी रेसिपी वोटरमे सब्सक्रा इसी असलीर दस्न ने कुल-कुल बढ़ी सादे ऊपूरल शब। जात जाता वह बहुत ही तुल झेंगी यहां सेल्पीज। तो क्या होता है dehydration का problem भी जो शायद कभी-कभी हो जाता है वो भी कम होता है तो यहाँ पर सबसे पहले तो मिंटों में बन जाने वाले एसी recipe के लिए हम यहाँ पर कलिंगर का छोटा-छोटा सा piece कर लेंगे उसको cut कर लेंगे गाइस तो गैस सही मायने में जो सबसे powerful fruit माना जाता है कलिंगर बिल्कुल सही है क्योंकि color भी इतना eye-catching लगता है और खाने में भी इतनी मीठास होती और ठंडा-ठंडा कुल-कुल भी रहता है और पाने का पाड़ भी बहुत सारा रहता है कलिंगर में तो really super powerful fruit ऐसा यह कलिंगर होत आए गाइस तो बहुत है बढ़िया से एसी रेसिपी तो यहां पर हमने सबसे पहले सब कलिंगर के सीड्स भी अलग कर लिये हैं और यहां पर उसका कट भी लगा दिया और हागाईस यहां पर छोटी वाली गोल राउंड स्पून से हम थोड़े स्कूप भी निकाल लेते है कलिंगर से तो क्या होगा कि जब हम यह शर्बत यानि की जूस सव करेंगे न तो उसमें डालेंगे न तो बहुत ही बढ़िया टेश भी आएगा और आयकेचिंग भी बन जाएगी अपनी रेसिपी तो चलो गाईस आगे बढ़ते अपनी कूल-कूल रेसिपी की और तो यहा हम यहाँ पर एड करेंगे ब्लेक सॉल्ट चुटकी भर और उसके साथ हम यहाँ पर एड करेंगे ब्लेक पेपर पाउडर जो बहुत ही बढ़िया टेश देता है और रिफ्रेशिंग के लिए हम यहाँ पर एड करेंगे मिन्ट लिव याने के फुदी नहरा थोड़ा और य mixy jar में तो गाइस बिल्कुल कुल कुल और ठंडा ठंडा ऐसा refreshing drink यहाँ पर बिल्कुल ready हो रहा है गाइस तो यहाँ पर बिल्कुल बोलते हैं ना watermelon juice को super powerful fruit माना गया है क्योंकि यहाँ पर हमें बिल्कुल पाने add नहीं किया है बिल्कुल watery fruits यहाँ पर तो इसलिए हमें पाने मि अपना यह juice तो अपने इस juice को हम चान भी लेते हैं चानना इसलिए जरूरी है कि इसमें थोड़े बहुत जो कोई seeds रहे गए तो निकल जाएंगे तो यहाँ पर बिल्कुल तरो ताजा कर देने वाला ऐसा आपना watermelon juice बिल्कुल ready है सव होने के लिए तो चलो कर लेते हैं सव तो गाइस इस watermelon juice को सव करने के टाइम यहाँ पर चुटकी बर बहुत ही कम ऐसा डालेंगे थोड़ा सोल्ट तो क्या होगा कि अपने इस juice का टेस्ट और इन्हेंस हो जाएगा और थोड़ा चाट मसाला और थोड़े ice cube तो चलो यह सब डालने के बाद सव भी कर लेते अपने ठंडे ठंडे कुल कुला summer drink को तो यहाँ पर एड़ कर देंगे थोड़े हमने जो scoop निकाले ना कलिंगर के वो भी एड़ कर देते और हाँ यहाँ पर मज़े की बात यह भी है कि हमने यहाँ पर जो थोड़े mint leaves याने के foodie नहरा एड़ किया है तो बहुत ही refreshment लगता है जब अब हम यह drink पीते हैं तो बहुत ही पढ़िया सी एसी refreshment drink याने की summer drink कुल कुल ऐसी अपनी watermelon juice बिल्कुल रेड़ी है तो हाँ guys कैसे लगी मेरी आज की recipe कमेंट करके जरूर बताना और अगर आप पहली बार मेरी चैनल पर विजिट करें तो like, share and subscribe my channel and hit the bell icon सो क्या होगा guys की मेरी हर नए वीडियो की notification आपको मिलती रहेगी time to time और वो भी बिल्कुल free में guys तो मिलती हूँ जल्दी ऐसी प्यारी ठंडी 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 कुल कुल रेसेपी के साथ तब तक के लिए keep smiling, जै हिन, वन्दे मातरम, टाटा and thanks for watching, bye bye